हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rina Biradar और आप देख रहे हो Ghar ka khana. और घर के खाने में आज हम बनाएंगे gulab jamun का एक ऐसा नाश्ता जो कि आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो चलिए फिर देर किस बात की, चलते हैं किचन की तरफ। तो मैंने गैस के ऊपर एक पतीला चढ़ा रखा है, इसमें डाल दिया है दो कप चीनी। दो कप चीनी के बाद में हम डाल देते हैं इसमें दो कप पानी और इसकी चाशनी बना लेते हैं। हमें यहाँ पे gulab jamun की चाशनी बनानी है, ज़्यादा ना ही ये चिपचिपी बनानी है और ना ही एकदम पतली बनानी है, सिर्फ हल्का हल्का सा इसमें चिपचिपापन आना चाहिए। बिल्कुल इसी तरह की चाशनी हम बनाएंगे जैसे कि gulab jamun के लिए बनती है। तो यहाँ पे इसमें हल्का सा चिपचिपापन आ चुका है, चेक कर लेते हैं। तो अब ये एकदम रेडी है। अब गैस की फ्लेम को कर देते हैं बंद और इसमें डाल देते हैं एक टीस्पून इलायची पाउडर। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसे ढककर रख देते हैं साइड में। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है और इस बाउल में मैंने इंस्टेंट gulab jamun का प्रीमिक्स डाल दिया है। ये 200 ग्राम का प्रीमिक्स मैंने लिया है। अब इसमें हल्का सा दूध डालते डालते हम इसका एक डो बना लेते हैं। हमें इसका मीडियम सॉफ्ट डो बनाना है, ज़्यादा कड़क नहीं बनाना है और ना ही हमें इसका सॉफ्ट डो बनाना है। अगर आपके gulab jamun आपको एकदम परफेक्ट चाहिए तो मीडियम सॉफ्ट डो ही बनाएं। आपका डो अगर कड़क बन गया तो वो अंदर तक चाशनी नहीं जाएगी, इसलिए gulab jamun एकदम परफेक्ट नहीं बनेंगे। अब हम बना लेते हैं इसके छोटे-छोटे बॉल्स। आपको अपने मनचाहे आकार में आप इसे बना सकते हो, छोटे या बड़े साइज़ के। अब मैंने इसे यहाँ पे इस साइज़ के बॉल्स बना लिए हैं। यहाँ पे मेरे पूरे बॉल्स बन चुके हैं। इससे आप आराम से तीस से चालीस बॉल बना सकते हो इस साइज़ के। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। तो मैंने गैस के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ा रखी है, इसमें डाल दिया है घी। घी में मैं इसे फ्राई कर रही हूँ, घर का बना घी है। आप चाहे तो ऑयल में भी इसे फ्राई कर सकते हो। गैस के फ्लेम को मैंने एकदम कम पे रखा है। बहुत अच्छे से हम इसे कम गैस पे अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक ये अच्छे से पके। मैंने जितने साइज़ के ये gulab jamun बनाए थे उसके दुगने साइज़ के ये मोटे-मोटे बन चुके हैं, बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं। अब हमें इसे ब्राउन कलर आने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे इसका ब्राउन कलर आ चुका है, अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें निकाल लेते हैं एक डिश में और इसी तरह से बाकी भी जो बचे हुए gulab jamun हैं सारे के सारे हम फ्राई कर लेते हैं इसी तरह से। ये पहला बैच मेरा रेडी है। अब डाल देते हैं दूसरा बैच। इस तरह से सारे gulab jamun मैंने फ्राई कर लिए हैं। अब चलते हैं चाशनी की तरफ। मेरी चाशनी एकदम गर्म है, तो अब इसमें डाल देते हैं इन gulab jamun को और इसे छोड़ देते हैं आराम से एक घंटे के लिए। अच्छे से इसमें चाशनी चली जाएगी और हमारे जो gulab jamun है फूल के एकदम रेडी हो जाएंगे।
तो इसे छोड़ देते हैं आराम से, तो ये दुगने साइज़ के बन जाएंगे। अब चलते हैं तब तक हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो मैंने फिर से बाउल ले लिया है, इसमें ले लिया है गेहूं का आटा, थोड़ा सा नमक डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डालते डालते हम इसका भी डो बना लेते हैं। इसका एकदम कड़क हमें डो बनाना है। तो मैंने यहाँ पे इसका एकदम कड़क डो बना लिया है। अब इसके ऊपर लगा लेते हैं ऑयल। ऑयल से ये फटेंगे नहीं और बहुत ही अच्छे से ये रेसिपी बन जाएगी। तो मैंने इसे बना लिया है और रेस्ट के लिए 10 मिनट रख दिया था। अब चलते हैं इसे बनाने के लिए। तो मैंने छोटे-छोटे बॉल्स बना लिए हैं इस आटे के। अब हम इसका बनाएंगे paratha. तो सबसे पहले हम इसके इस तरह से रोटी बेल लेते हैं। तो मैंने एक छोटी सी रोटी बेल ली है, इसे साइड में रख दिया है। अब इसके बाद में दूसरी रोटी बना लेते हैं। ये दूसरी रोटी भी हमारी रेडी है। और जो भी हमारे gulab jamun बने थे ना, उसको इस तरह से मैंने पहले से ही छलनी के ऊपर निकाल के रखा हुआ था, इसलिए पूरी चाशनी नीचे निकल गई। और जो भी बची हुई चाशनी है इस तरह से हम दबाते हुए निकाल लेते हैं। और इसका इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में हम इसे कट करते हुए, स्मैश करते हुए हाथों की मदद से इसे फैला देते हैं इस पराठे के अंदर, यानी कि इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। और इसके ऊपर दूसरी रोटी पर इस तरह से रखेंगे और साइड्स इसके जो एजेस है उसको इस तरह से आराम से हम पैक करेंगे ताकि इसके बिल्कुल भी एजेस खुलेंगे नहीं। तो इसे हम दोनों तरफ से सूखा आटा लगाएंगे और इस तरह से हम फिर से इसे बेलेंगे। इसे हमें मोटे साइज़ का ही रखना है, बिल्कुल पतला इसे नहीं बनाना है। ये हम paratha बना रहे हैं इसलिए इसकी थिकनेस थोड़ा सा मोटा ही रखिए, बहुत अच्छा लगता है, एकदम क्रिस्पी बनता है। अब डाल देते हैं इसे तवे के ऊपर। इसके ऊपर हमें घी लगाना है इस तरह से और दोनों तरफ से इसे ब्राउन कलर आने तक यानी कि एकदम क्रिस्प बनने तक अच्छे से सेक लेना है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा हुआ है ताकि ये हमारा जो paratha है अंदर से मीठा है, एकदम सॉफ्ट है और ऊपर से एकदम क्रिस्पी होने तक हमें इसे सेक लेना है। तो आप देख सकते हो इसका कलर कितना अच्छा आया है। तो ये paratha हमारा दोनों तरफ से अभी अच्छे से सेक चुका है। अब निकाल लेते हैं इसे एक डिश में। बहुत ही अच्छा बना है ये, इसकी खुशबू तो बहुत अच्छी आने लगी है। तो इसी तरह से मैं बाकी भी पराठे मैंने बना लिए हैं। अब एक paratha मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ।
ये कितना अच्छा बना है, एकदम क्रिस्पी है, बहुत ही टेस्टी है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो। बच्चों को वैसे भी गुलाब जामुन खाना बहुत अच्छा लगता है, तो आप उन्हें ये बना के ज़रूर खिलाइएगा, उनको बहुत पसंद आएगा। तो नाइफ़ की मदद से मैंने इसे इस तरह से कट कर लिया है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में आराम से दे सकते हो। बच्चों को तो पहले से ही गुलाब जामुन खाना बहुत पसंद आता है। आप गुलाब जामुन का paratha भी उनको बहुत पसंद आएगा। आप इसे सुबह के ब्रेकफास्ट में भी यूज़ कर सकते हो या तो आप इसे टिफ़िन में भी लेके जा सकते हो। आप देख सकते हो इसकी स्टफिंग कितनी अच्छी लग रही है। खाने में इतने अच्छे लगते हैं कि पूछो मत। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी को आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो इस तरह से आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं ऐसी नई रेसिपीज़ के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।